Hello Champions, उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपने परिवार के साथ सुरक्षित होंगे। तो आज की जो वीडियो है, ये वीडियो IPCC Old Course वालों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। मैं इसमें लाया हूँ आपके लिए लास्ट फाइव attempts के क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस कि किस क्वेश्चन पेपर में कौन से चैप्टर से क्वेश्चन आए थे और उसके अकॉर्डिंग हम पता लगा लेंगे कि कौन सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, किससे हर बारी क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है जी, ये बहुत हेल्पफुल होने वाली है आपको एग्जाम की प्रिपरेशन में। जैसा कि आपको पता है एडमिट कार्ड आ चुके हैं तो एग्ज़ाम तो होने वाले हैं ही। तो चलिए जी शुरू करते हैं आज की वीडियो हम अपनी। प्लीज़ ध्यान से देखना और पूरा देखना, स्किप मत करना। चलिए जी, तो हम पहले स्टार्ट करते हैं नवंबर सत्रह से। और यहाँ पे आपको मार्क्स का कॉलम मिसिंग है, मार्क्स का मैंने लास्ट में दे रखा है क्योंकि आप ओल्ड कोर्स वाले हो, आपको ऑलरेडी पता होगा कि भाई कौन कौन से क्वेश्चन कितने मार्क्स का आता है। फिर भी मैं बता देता हूँ जल्दी से। पहला क्वेश्चन आपका बीस मार्क्स का होता है, five into four compulsory nature होता है। सेकंड क्वेश्चन आपका सोलह मार्क्स का, बाकी सारे सोलह मार्क्स के होते हैं जिनमें से छः में से आपको पाँच करने होते हैं। तो आपको पता है जो एक क्वेश्चन है वो सोलह मार्क्स का है, जो दो हैं वो आठ आठ के हैं। तो कुछ ऐसा रॉकेट साइंस है नहीं इसमें। और बाकी जो लास्ट में सेवन्थ है उसमें पाँच क्वेश्चन होते हैं जिसमें से चार करने होते हैं आपको, फोर इंटू फोर चार मार्क्स का होता है, मतलब सोलह मार्क्स का हो गया टोटल। बाकी एक ऑप्शनल होता है उसमें। तो ये बाकी की बातें बाद में। तो पहले नवंबर सत्रह देख रहे हैं हम। नवंबर सत्रह में आपको सबसे पहला क्वेश्चन दिख रहा है ए एस टेन। मार्क कर लो मेरी बात को कि A S ten hundred percent आने वाला है, हर बार ही आता है। ए एस टेन आपको ज़रूर से ज़रूर करके जाना है, ठीक है, ए एस टेन। और दूसरा क्वेश्चन हमारा इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन। तो इसमें ना एक पैटर्न बन रहा है इंस्टीट्यूट का जो सेम ही है। पहले क्या होता था, इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन और आपका अमलगमेशन, इन दोनों में से एक बार इंटरनल आएगा एक बार अमलगमेशन आएगा, ऐसा होता था। लेकिन अभी क्या हो रहा है, मई अठारह से अमलगमेशन और balance sheet as per schedule three, जो कि आपका चैप्टर टू है फाइनेंशियल स्टेटमेंट वाला, उसमें balancesheet है, तो उन दोनों का चल रहा है अभी कि अभी एक बार फाइनेंशियल स्टेटमेंट से balancesheet बनाने को आएगी सोलह नंबर की पूरी एज पर शेड्यूल थ्री बनानी है आपको balancesheet, एक बार ही अमलगमेशन का क्वेश्चन आएगा। ऐसे ही पैटर्न आपको देखने को मिलेगा आगे भी, नवंबर उन्नीस में भी और मई उन्नीस में भी ऐसा ही हुआ है। मई उन्नीस में भी आपका balancesheet आई है, नवंबर उन्नीस में अमलगमेशन आया है, पहले उससे अमलगमेशन आया था, ठीक है जी। थर्ड क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन बनता है आपका insurance self balancing ledger. Self balancing ledger mark कर लो, हंड्रेड परसेंट आने वाला है। बाकी मैं आपको दिखाई दूंगा लास्ट में कि भाई मुझे क्या लगता है एज पर my analysis, जो मुझे लगता है कि कौन-कौन से चैप्टर्स हैं जो आने वाले हैं, तो उनको प्लीज़ करके जाइएगा। बाकी आपकी इच्छा है, जैसा आप चाहो वो कर सकते हो, आप पूर्णतः स्वतंत्र हो। तो चलिए जी, थर्ड क्वेश्चन हो गया। फोर्थ क्वेश्चन हमारा नवंबर सत्रह में एनपीओ, एनपीओ मई अठारह में एनपीओ, नवंबर अठारह में सिंगल एंट्री। तो एनपीओ और सिंगल एंट्री दोनों साथ ही साथ ही हैं, या तो एनपीओ आएगा या सिंगल एंट्री आएगा, दोनों में से एक ना एक ज़रूर आना है। पुराना रिकॉर्ड चेक कर लो आप। नवंबर सत्रह से पहले मई सत्रह में सिंगल एंट्री आया था।
और अब दो बारी एन पी ओ आ गया, फिर एक बारी सिंगल एंट्री, फिर दो बारी एन पी ओ, नवंबर उन्नीस में भी एन पी ओ और मई उन्नीस में भी एन पी ओ। तो इस बार आप गैस कर सकते हो कि क्या आने वाला है, इस बार सिंगल एंट्री आने वाला है, सिंपल सी बात है। तो Accounts में यार सिक्सटी प्लस लाने बहुत आसान है, आप पेपर का पैटर्न चेक करिए, आराम से आप ला सकते हैं। और यहाँ पे फिफ्थ में कैश फ्लो आ रहा है, और आपका फिफ्थ क्वेश्चन इसमें insurance, insurance बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि देखो insurance मई अठारह में यहाँ पे insurance है, नवंबर सत्रह में यहाँ पे insurance है, मई नवंबर अठारह में यहाँ पे insurance आठ नंबर का क्वेश्चन आ रहा है, देख लो। और मई उन्नीस में भी आपको insurance यहाँ पे चार नंबर में दिख गया, मतलब insurance कंपलसरी है। और नवंबर उन्नीस की बात करें हम तो ये आपका आठ नंबर का क्वेश्चन दिख गया। तो insurance भैया छोड़ के मत जाना, और वो पीएसएल वाला क्वेश्चन जरूर करके आना, पीएसएल पुअर सेलिंग लाइन वाला क्वेश्चन जरूर से करके जाना। तो जी ये है, अब मैं इसको ज़्यादा लंबा डिस्कस करना नहीं चाहता क्योंकि एक एक क्वेश्चन डिस्कस करूँगा आराम से बैठे के तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इसका प्लीज़ एसएस ले लीजिए ताकि आपको बाद में से आप रेफ़र कर सकें। मैं थोड़ा सा स्क्रीन से एडजस्ट कर देता हूँ, आप एसएस ले लो इसका। ये हो गया आपका सेवन ई तक आ गया। तो आपके यहाँ पे नवंबर मई उन्नीस तक कवर हो रहे हैं चारों के चारों, और आगे आपका बस एक नवंबर उन्नीस रह गया है। और यहाँ पे मैंने आपके लिए ये एक्सपेक्टेड भी बता दिया है कि जो मुझे लगता है एज़ पर माई नॉलेज कि मेरे को ये एक्सपेक्टेड है, इसको ज़्यादा लंबा खींच नहीं रहा मैं। तो एक्सपेक्टेड आप ये देख लो कि ये चैप्टर्स तो करके ही जाने हैं, बाकी आपकी इच्छा है जैसा आप चाहो। तो मेरे को क्या लगता है A S three, A S ten, A S one, A S thirteen, balancesheet ज़रूर आने वाली है, प्रॉफिट और लॉस प्रायर टू इनकॉर्पोरेशन ज़रूर आने वाला है, सेल्फ बैलेंसिंग लेजर आप खुद इसको देखोगे ना तो इसमें आपको दिख जाएगा कि आप खुद से गैस करोगे कि हाँ यही वाले क्वेश्चन जो बताए हैं ये सारे लगते हैं कि हाँ ये आने वाले हैं। हायर परचेज है, हर बार ही आता है। insurance, partnership तो आपको पता ही है, ये तो इसका मतलब सिक्स्थ क्वेश्चन partnership ने रिजर्व करवा रखा है कि भाई partnership का क्वेश्चन ही आएगा सिक्स्थ क्वेश्चन, ये कंपलसरी है, इसको कोई नहीं बदल सका आज तक। मैंने तो पता नहीं दस पंद्रह साल के जितने भी आपके दस पंद्रह अटैम्प्ट के क्वेश्चन देखे हैं सब में यही है, अपने partnership कंपलसरी है ही, लास्ट दस अटैम्प्ट के देखे थे। तो आपका bonus, internal reconstruction, amalgamation, ADD, computerise, इसका एसएस ले लो। और ये जो चैप्टर्स लग रहे हैं आपको वो करके जाने हैं ज़रूर से। और आपको दिख ही रहा है इतने में इसमें कितना टाइम जाता है पूरा हर पेपर का एनालिसिस करने में, तो आप समझदार हैं यार, सीए स्टूडेंट हैं आप लोग। बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब मैं बार बार कहता नहीं क्योंकि आप सीए स्टूडेंट हैं, समझदार हैं, अपने आप जो जानते हैं, आपको पता है क्या करना होता है, तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना, पढ़िए अच्छे से। All the best for your exam. Okay ji, bye bye.